नमस्कार साथियों, स्वागत है आज की एक नई वीडियो में। दोस्तों आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि इस वीडियो में आपके पाँच अंक पक्के होने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, ये तो निश्चित है कि आपके पेपर में रामचंद्र शुक्ल जी का जीवन परिचय आने वाला है और रामचंद्र शुक्ल जी का जीवन परिचय बहुत लोग रटते हैं, लेकिन रटते हैं लेकिन पता लगा एग्जाम में जब आ गया पेपर में तो पता लगा भैया हमें जन्म स्थान भूल गया, या फिर भैया हमें जन्म सन भूल गया, या फिर हमें मृत्यु का सन भूल गया, कब पैदा हुए, कब उनके पिता का नाम क्या था, हम सब कुछ भूल गए। और एग्जाम में भैया कैसे इसलिए भूल जाते हैं क्योंकि आप लोग चार से पाँच जीवन परिचय तैयार करते हैं, इसीलिए इसी वजह से आप लोगों का सब आपस में मिक्स हो जाता है और दिमाग में कचरा हो जाता है, ठीक है ना। लेकिन आज की ये प्रॉब्लम आप सभी की पूरी इस वीडियो में ख़त्म कर दूंगा, क्योंकि ये दोहा देख रहे हो ना, भले ही दोहा छंद में ना हो लेकिन मैंने इसे दोहा के तर्ज में लिखा है और इसी ये ट्रिक है, ठीक है ना। बस इतनी ट्रिक भाई, दो लाइन याद कर लो। ये दो लाइन आप चाहे रट लो, चाहे याद कर लो, चाहे आते जाते गली मोहल्ले सोते बैठते भी आप इसको पढ़ लो और अच्छे से दिमाग में धांस लो, ठीक है। उसके बाद आप पूरा समझ लो कि जीवन परिचय रामचंद्र शुक्ल जी का पूरा जीवन परिचय आपके दिमाग में घुसा हुआ है। बस कैसे, चलिए शुरू करते हैं। बस वीडियो को ध्यान से देखिएगा, एकदम टॉपर की बताई हुई ट्रिक है। जी हाँ दोस्तों, मैं भी हिंदी में टॉप आया था, अंठानवे अंक मेरे हिंदी में आए थे। कैसे आए थे, सब इन्हीं प्रकार की ट्रिकों को मैं फॉलो करता था, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं, कैसे बनाएंगे जीवन परिचय इस वीडियो में आपको डिटेल में बताते हैं। तो सबसे पहले देखिए, एग्जाम में आप लोग ये ट्रिक नहीं लिखेंगे, केवल अपने ये ट्रिक जो है दिमाग में लिखेंगे और इस ट्रिक से जीवन परिचय एग्जाम में लिखेंगे, ठीक है। जैसे देखो, चौरासी में चंद्र ने, या अच्छे से पढ़ते हैं, चौरासी में चंद्र ने राम को दिया बुलाए, एक ताल से बस्ती में लगी आग बुझ जाए, ठीक है ना। बहुत बढ़िया दोहा है भाई। देखो यहाँ पर आप लोग करेंगे क्या, चौरासी से क्या निकालेंगे, चौरासी, सन चौरासी मतलब अठारह सौ चौरासी, ठीक है। चौरासी से क्या निकालेंगे, अठारह सौ चौरासी। चंद्र से चंद्रबली शुक्ल, चंद्र से चंद्रबली शुक्ल, राम से रामचंद्र शुक्ल, ठीक है ना। और एक ताल मतलब इकतालीस, मतलब उन्नीस सौ इकतालीस। क्योंकि अब अब कहोगे कि भाई यहाँ पर अठारह सौ इकतालीस क्यों नहीं हो सकता, इसलिए नहीं हो सकता क्योंकि अपने दिमाग से सोचो कि अगर कोई व्यक्ति अठारह सौ चौरासी में पैदा हुआ हो तो अठारह सौ इकतालीस में कैसे मर सकता है, ठीक है ना। मरेगा तो उन्नीस सौ इकतालीस में ही, या फिर सन उन्नीस सौ के बाद, या फिर अठारह सौ चौरासी के बाद वो किसी भी सन में मर सकता है, ठीक है ना। यानी कि ये वाली संख्या जो है, मृत्यु वाली संख्या जो है, ये इस संख्या से छोटी तो होगी नहीं, ठीक है ना, इसलिए ये उन्नीस सौ इकतालीस है। एक ताल से बस्ती में, यानी बस्ती जिले में लगी आग बुझ जाए, आग से मतलब अगोना नामक गांव में, ठीक है। तो चलो भाई, पहले इस दोहे से हम संक्षिप्त परिचय बनाते हैं, फिर इसको बड़ा करके एग्जाम में कैसे लिखेंगे, मात्र इतने से आप पूरा जीवन परिचय लिख लेंगे। देखो जन्म में आप लोग क्या लिख देंगे, सन अठारह सौ चौरासी, ठीक है, अठारह सौ चौरासी ईस्वी, ऐसे आप लोग लिख दिए। स्थान में आप लोग क्या लिखेंगे, बस्ती जिले के अगोना नामक गांव में, आग से अगोना, ठीक है। तो सबसे पहले लिखो अगोना, ठीक है, अगोना लिख दिए। कोष्ठक में आप लोग लिख देंगे बस्ती जिला, ठीक है, कोष्ठक में ऐसे बस्ती लिख देंगे। ओके, अब पिता का नाम चंद्र, चौरासी में चंद्र ने यानी चंद्रबली शुक्ल, ठीक है, तो यहाँ पे लिख देंगे चंद्रबली शुक्ल। एग्जाम में आपको पहले ऐसे ही संक्षिप्त परिचय लिख देना है, उसके बाद जीवन परिचय लिखना है, ठीक है। चंद्रबली शुक्ल, मृत्यु एक ताल यानी 1941 ईस्वी में, ठीक है। बताइए अगर कोई प्रॉब्लम हो रही हो, पूरा जीवन परिचय चुटकियों में तैयार हो जाएगा। युग में आप लोग ध्यान देना, ये शुक्ल युग के कवि, शुक्ल युग, शुक्ल युग के लेखक हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे शुक्ल युग आप लोग लिख देंगे। उसके बाद भाषा इनकी खड़ी बोली थी, मित्रता चैप्टर पढ़े होंगे तो जानते होंगे, ठीक है, भाषा खड़ी बोली लिख देंगे। अब इतने से अगर मैं कह दूं कि इतने से आपका पूरा जीवन परिचय बन जाए तो इसमें कोई दो राय वाली बात नहीं है, ठीक है। कैसे लिखेंगे, सबसे पहले आपको लिखना है शुक्ल युग के प्रतिनिधि, ठीक है ना, या फिर कह लो शुक्ल युग के महान लेखक या शुक्ल युग के महान साहित्यकार, इतना पहले आप लिखिए, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, मैंने लिख दिया शुक्ल युग के महान साहित्यकार। इसके बाद लिखेंगे उनका नाम कौन, आचार्य रामचंद्र शुक्ल, ठीक है, लिख दो आचार्य रामचंद्र शुक्ल, ठीक है, रामचंद्र शुक्ल, इतना लिख दिए, ठीक है। शुक्ल युग के महान साहित्यकार आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जन्म, जन्म अब जन्म सन आपको लिखना है अठारह सौ चौरासी ईस्वी में, अठारह सौ चौरासी ईस्वी में बस्ती जिले के, ठीक है, बस्ती जिले के, आप लोग जिले का नाम पहले लिखेंगे, बस्ती जिले के अगोना नामक गांव में हुआ था, ठीक है, अगोना नामक गांव में हुआ था, ठीक है, गांव में हुआ था, अगोना नामक गांव में हुआ था। सबसे पहले उनके जन्म के बारे में बता दिए, ठीक है। अब पिताजी का नाम यहीं से चंद्रबली शुक्ल, तो लिख दो इनके पिता का नाम, इनके पिता का नाम चंद्रबली शुक्ल था। तो देखिए दोस्तों, मैंने लिख दिया इनके पिता का नाम चंद्रबली शुक्ल था, ठीक है। अब आगे लिखेंगे यहाँ पर, ये शुक्ल युग के आप लोग देखेंगे कि मित्रता चैप्टर जो है एक निबंध है, ठीक है ना। ऐसे ही इन्होंने कई विधाओं पर काम किया, निबंध पर काम किया, आलोचनाओं पर काम किया, इतिहास भी लिखा, ठीक है ना। हिंदी साहित्य का इतिहास इन्होंने ही लिखा है। तो कैसे बनाएंगे, यहाँ पे लिखेंगे दोस्तों कि यह, या फिर कह लो ये हिंदी साहित्य के, हिंदी साहित्य के, ठीक है, हिंदी साहित्य के प्रमुख, ठीक है, कैसे बनाते हैं ध्यान से देखिए, हिंदी साहित्य के प्रमुख निबंधकारों, निबंधकारों, ठीक है, निबंधकारों यानी निबंध रचना करने वाले, निबंधकारों, आलोचकों, आलोचकों, ठीक है, निबंधकारों, आलोचकों एवं इतिहासकारों, इतिहासकारों में सर्वश्रेष्ठ थे, ठीक है, सर्वश्रेष्ठ थे। इतना आपने लिख दिया कि भाई ये निबंधकार थे, आलोचक थे, इतिहासकार थे, कहानीकार भी आप लोग लिख सकते हो, या फिर कह सकते हो इसी के आगे आपको बढ़ाना है ना, बढ़ा चढ़ा करके लिखना है तो आप लोग लिख दोगे कि निबंध, आलोचना, इतिहास लिखने के बजाय इन्होंने कहानियों पर भी फोकस किया, यानी कहानियों की भी इन्होंने रचना किया, ठीक है। उसके बाद आप लोग लिख सकते हैं, देखिए जहां बनाने की बात आती है निबंध कैसे बनता है, शुक्ल युग लिखेंगे कि शुक्ल युग को, ठीक है, शुक्ल युग को ऊंचाई तक पहुंचाने में या आगे बढ़ाने में, ठीक है, शुक्ल युग को आगे बढ़ाने में, बढ़ाने में इनकी महत्वपूर्ण भूमिका थी, ठीक है, इनकी महत्वपूर्ण, महत्वपूर्ण भूमिका थी, ठीक है, इतना आपने लिख दिया। भाई देखना भी कैसे मैं बढ़ाता चला जा रहा हूँ, पूरा निबंध, पूरा जो है जीवन परिचय इतना ज़्यादा बड़ा कर दूंगा कि पूरे आपको अंक मिलेंगे, ठीक है, पांच अंक आपके कंफर्म हो जाएंगे। भूमिका थी। उसके बाद आप लोग यहाँ पर लिख सकते हो कि इनकी संपूर्ण रचनाएं, ठीक है, इनकी संपूर्ण रचनाएं, रचनाएं खड़ी बोली में लिखित हैं, ठीक है, खड़ी बोली में, खड़ी बोली में, ध्यान से देखना कैसे बनता है जीवन परिचय, ठीक है, खड़ी बोली में लिखित हैं, लिखित हैं और मानव मन को बेहतरीन तरीके से या फिर और मानव जाति को, जाति को बहुत ज़्यादा प्रभावित करती हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा प्रभावित करती हैं। बताइए अगर कोई भी एग्जामिनर इसे गलत कर ही नहीं सकता, क्योंकि इतना ज़्यादा सिंपल वे में लिखा हुआ है और इतना ज़्यादा सरल शब्दों में लिखा हुआ है, ठीक है, इतना ज़्यादा प्रभावित या मानव जाति को बहुत ज़्यादा प्रभावित करती हैं, ठीक है। इनकी कई रचनाएं, ठीक है, इनकी कई रचनाएं, कई रचनाएं समाज में, समाज में सुधारकों का काम करती हैं, ठीक है, सुधारकों का कार्य करती हैं, ठीक है, ऐसे आप लोग लिख देंगे। उसके बाद आप लोग जानते हैं कि भाई हिंदी साहित्य के इतिहास को इन्होंने ही लिखा है, तो यहाँ पर लिख देंगे कि हिंदी साहित्य को, हिंदी साहित्य को या फिर कह लो हिंदी साहित्य का, ठीक है, हिंदी साहित्य का इतिहास लिखने के कारण, हिंदी साहित्य का इतिहास लिखने के कारण, ठीक है, इनको हिंदी में, हिंदी में अद्वितीय स्थान प्राप्त हो गया, ठीक है, अद्वितीय स्थान प्राप्त हो गया। बताइए अगर अभी तक मैंने कोई ऐसा शब्द बोला हो जिसे आपको रटना पड़े, ठीक है, अद्वितीय स्थान प्राप्त हो गया। उसके बाद लिख दो इन्होंने आजीवन या पूरी जिंदगी, ठीक है ना, इन्होंने आजीवन, इन्होंने आजीवन हिंदी साहित्य को, हिंदी साहित्य को, हिंदी साहित्य को उन्नति के मार्ग पर, उन्नति के मार्ग पर, ठीक है, उन्नति के मार्ग पर, मार्ग पर ले जाने का, ले जाने का सफल प्रयास किया, ठीक है, ले जाने का सफल प्रयास किया। बताइए दोस्तों कितना ज़्यादा मैंने बना दिया, आप लोग देख सकते हो। आगे अब आप लोग लिखेंगे, देखिए पहले आप लोग देख लो कितना ज़्यादा बन चुका है। देखो यहाँ से बनाना शुरू किए थे और ये ए फोर साइज स्पाइरल है और देख सकते हो इतना ज़्यादा मैं लिख चुका हूँ। आगे आप लोग लिखेंगे, ठीक है ना, हिंदी साहित्य की सेवा करते हुए, हिंदी साहित्य की सेवा करते हुए, सेवा करते हुए, सेवा करते हुए सन 1941, एक ताल से बस्ती में, ठीक है ना, 1941 ईस्वी में इनकी मृत्यु हो गई, ईस्वी में इनकी मृत्यु हो गई। बताइए दोस्तों बन चुका है आपका जीवन परिचय। पाँच अंक आपके कंफर्म है, लेकिन यहाँ पर आपको रचनाएँ हेडिंग डालना है और रचनाएँ हेडिंग डाल करके यहाँ पर इनकी दो तीन रचनाएँ, जैसे चिंतामणि हो गया, ठीक है, चिंतामणि लिख दो, रश्मि मासा लिख दो। रचनाएँ तो आप लोग रट ही सकते हो, ठीक है, इसमें क्या टिक लेना, रश्मि मासा लिख दो, हिंदी साहित्य का इतिहास लिख दो, ठीक है, हिंदी साहित्य का, हिंदी साहित्य का इतिहास, ठीक है। इस तरीके से दोस्तों इनका जीवन परिचय आपको बनाना है। और आप लोग दोहा अगर रट लेते हो ना तो एग्जाम में इस इनके जीवन परिचय में आपको एक भी डाउट नहीं रहेगा। यदि वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना और नेक्स्ट चैप्टर की ऐसी ही ट्रिक चाहिए तो कमेंट करना, मैं जल्दी से जल्दी सभी चैप्टर्स की ट्रिक लेकर के आऊँगा और चुटकियों में जीवन परिचय आपके दिमाग में छाप करके चला जाऊँगा। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, दोस्तों के पास शेयर करना ताकि उनको भी ये चीज़ें रटना ना पड़े। मिलेंगे आपके साथ अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।